हेलो लर्नर्स, कैसे हो आप लोग? मैं मोमिता और इस चैनल पे हम पढ़ते हैं एनवायरनमेंट के बारे में। हमारे आज के सेशन में हम बात करेंगे ozone depletion के बारे में, या फिर हम इसे कह सकते हैं ozone layer depletion. अब ozone layer depletion के बारे में अगर बात करनी है, ozone layer depletion के बारे में अगर जानना है तो हमें ozone layer के बारे में जानना पड़ेगा, और ozone layer के बारे में जानना है तो ओजोन के बारे में जानना पड़ेगा कि ओजोन कैसे फॉर्म होता है, ये कहाँ पे रहता है, कौन से एटमॉस्फेयर के कौन से पार्ट में ज़्यादा मिलता है, और ये गुड है बैड है, कैसे एक्ट करता है, ये सारी चीज़ें जाननी होगी जो ऑलरेडी हम जान चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। जैसे जो एटमॉस्फेयर के लेयर्स की वीडियो थी उनमें हम जब ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, इन सारी चीज़ों को डिस्कस कर रहे थे, इन सारे स्फीयर्स के बारे में जान रहे थे, तो वहाँ हम ओजोन, ओजोन गुड है बैड है, कहाँ पे कैसे एक्ट करता है, ओजोन की कलर क्या है, कैसे फॉर्म होता है, तो ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो इस वीडियो में तो हम वो नहीं जानेंगे। अगर आप वो वीडियो देख चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं देखे हैं तो आपको एंड में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप वो वीडियो देख लीजिए। ओके, तो चलिए ozone layer क्या है वो जानते हैं। Ozone layer basically gaseous layer है जो एटमॉस्फेयर में है, और अगर हम स्पेसिफिकली कहें कि एटमॉस्फेयर पे कहाँ पे है, स्ट्रेटोस्फियर में जो ओजोन की गैसियस लेयर है वो ozone layer कहा जाता है, उसे स्ट्रेटोस्फेरिक ozone layer भी कहा जाता है। और ये क्या करता है, ये हमें प्रोटेक्ट करता है किससे, हार्मफुल सन रेडिएशन, रेडिएशन से। सोलर रेडिएशन जो हार्मफुल है हमारे हेल्थ के लिए, एनवायरनमेंट के लिए, ह्यूमन, एनिमल, प्लांट, इन सब के लिए हार्मफुल है जो सोलर रेडिएशन, उससे ये ozone layer हमें प्रोटेक्ट करता है। तो अगर हम सोलर रेडिएशन की बात करें तो सबसे पहले आएगी यूवीसी। अब यूवी रेडिएशन की बात आएगी, यूवी रेडिएशन इसके तीन पार्ट है जो हमें पता है, यूवीए, यूवीबी और यूवीसी। अब एक कन्फ्यूजन ये रहता है कि यूवीए ज़्यादा हार्मफुल है, यूवीबी ज़्यादा हार्मफुल है या यूवीसी। तो आंसर है सबसे ज़्यादा यूवी रेडिएशन जो हम ह्यूमन हेल्थ के लिए कहा जाए, एनवायरनमेंट के लिए कहा जाए, जिसके लिए भी कहा जाए, सबसे ज़्यादा हार्मफुल है यूवीसी। यूवीसी रेडिएशन की वेवलेंथ जो है वो सबसे कम होती है यूवीए, यूवीबी, यूवीसी में, और उससे ज़्यादा होता है यूवीबी का, और उससे ज़्यादा होता है यूवीए का वेवलेंथ, वेवलेंथ वाइज। अगर हार्मफुल वाइज हम आ, इसको सजाएंगे तो वो आएगा सबसे ज़्यादा हार्मफुल है यूवीसी, उसके उससे थोड़ा कम है यूवीबी और उससे थोड़ा कम यूवीए। वैसे तीनों ही हार्मफुल है, पर अगर हम ऑर्डर में सजाएंगे तो वो आएगा। तो यूवीसी जिसका वेवलेंथ बेसिकली सबसे कम है, पर ये सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक है और सबसे ज़्यादा हमें हार्म करता है। तो ये ozone layer क्या करता है, यूवीसी का वेवलेंथ कम है, ये ozone layer पूरी तरह यूवीसी रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है, उसको अर्थ सरफेस तक आने में, अर्थ तक आने, हम तक पहुंचने में ब्लॉक कर देता है। तो इस तरह से हम यूवीसी रेडिएशन से बच जाते हैं, उसके हार्मफुल इफेक्ट से बच जाते हैं। और तो पूरी तरह यूवीसी रेडिएशन और मोस्ट ऑफ अराउंड हम कह सकते हैं 90% ऑफ यूवीबी रेडिएशन ये ozone layer जो अगर इंटैक्ट रहा तो हमें ये प्रोटेक्ट करता है ये सारी रेडिएशन एब्जॉर्ब करके। तो अगर आपसे यहाँ पे ये सवाल पूछा जाए कि ऐसी यूवी रेडिएशन ए बी सी में आप बताइए कि कौन सा रेडिएशन, कौन सी वेवलेंथ की कौन सा रेडिएशन जो है जो अर्थ तक पहुँचती है, तो आपका आंसर होगा कि यूवीए, क्योंकि सी को पूरी तरह से ozone layer अगर इंटैक्ट रहे, कोई किसी भी तरह उस पर हार्म ना हो, तो यूवीए रेडिएशन जो होता है वो अर्थ सरफेस तक पहुंचता है। यूवीसी को वो पूरी तरह एब्जॉर्ब करता है और मोस्ट ऑफ 90, अराउंड 90% ऑफ यूवीबी रेडिएशन भी एब्जॉर्ब कर लेता है, पर यूवीए रेडिएशन को वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब नहीं करता, उसका पार्शियल एब्जॉर्ब करता है, वो ब्लॉक कर सकता है, क्योंकि इसकी वेवलेंथ जो है वो बहुत ज़्यादा है। और ये कहा जाता है कि अराउंड 310 नैनोमीटर वेवलेंथ तक ये जो ozone layer है वो एब्जॉर्ब कर सकता है। तो इसलिए ozone layer की वजह से सबसे ज़्यादा हार्मफुल यूवीसी रेडिएशन से हम बच जाते हैं। तो ये हो गया। अब ozone depletion, जो इंटैक्ट ozone layer के बारे में तो हमने बात कर ली। ozone depletion क्या है? ozone depletion है gradual thinning of ozone layer. Thick stratospheric ozone layer है, तो ये जब थिन होता है धीरे धीरे तो उसको ozone depletion कहते हैं। और ये ozone depletion कहाँ पे ज़्यादा है? पोलर रीजन में ज़्यादा देखी गई है। अब यहाँ पे एक सवाल आएगा कि ozone depletion की बात हो रही है तो अंटार्कटिक रेज अंटार्कटिका रीजन में तो ये है, पोलर रीजन में है, अंटार्कटिका में ज़्यादा है ozone depletion. इसके साथ साथ अंटार्कटिका की बात आती है तो ozone hole ये ज़्यादा याद आता है। तो ozone hole और ozone depletion में डिफरेंस क्या है, ये सवाल आ सकता है। तो ozone hole और ozone depletion में डिफरेंस कुछ नहीं है। अगर ozone depletion सीवियर लेवल पे हो तो क्या होता है, एक थिक ozone layer है, ठीक है। अब थिक ozone layer में आप केमिकल कंपाउंड या जिस इफेक्ट की वजह से वो धीरे धीरे थिन होती जा रही है। अब थिन होते होते अगर वो लेयर एक पर्टिकुलर पोर्शन पे इतना ज़्यादा इफेक्टेड होके वो हट जाए तो वहाँ पे एक होल सा बन जाएगा, एक आ, उस एरिया में ozone layer नहीं रहेगी। तो अगर उसमें ozone layer नहीं रहेगी तो uvradiation जो अभी तक यूवीसी यूवीबी जिसके जियो जो ये ozone layer ब्लॉक कर रहा था वो पूरी तरह से अर्थ सरफेस तक आ जाएगा। तो उसी जगह को हम ozone hole कहेंगे जहाँ पे सीवियर पोर्शन में ozone depletion हुई है। पर फिर भी ozone hole इसके ऊपर जो भी डेटा है, कब ये पहली बार देखी गई थी या इस रिलेटेड कुछ अलग इन्फॉर्मेशंस भी तो है, पर वो सारी चीज़ें हम एक और वीडियो डालेंगे, आएगा, उसमें हम डिस्कस करेंगे, पर वो ज़्यादा लंबी नहीं होगी क्योंकि बेस जो है यही वीडियो है। तो इसको अच्छे से देख लीजिए ozone depletion के बारे में। तो ये पार्ट वन होगा, पार्ट टू में हम ozone hole के बारे में थोड़ा बहुत जान लेंगे, पर ozone hole severe equal to severe ozone depletion, ये याद रखिएगा, ठीक है। और ये ozone depletion के बारे में हमें कब पता चला? अर्ली नाइनटीन सेवेंटीज़ में देखा, साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया है कि स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन में रिडक्शन आया है, मतलब वो थिनिंग स्टार्ट हुआ है। तो अर्ली नाइनटीन सेवेंटीज़ में ozone depletion पहली बार देखी गई थी या ozone depletion के बारे में साइंटिस्ट को पता चली थी, ठीक है। अब ozone depletion के बारे में तो हम बात करें, ozone layer के बारे में बात किया, वो हमें कैसे प्रोटेक्ट करता है, किस चीज़ से प्रोटेक्ट करता है, ये हमने देख लिया। और आपके लिए सवाल एक है, वो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। हम ओज इसमें मैं किसी भी वेवलेंथ के यूवीसी, यूवीए, यूवीबी किसी के वेवलेंथ के बारे में नहीं बताई, तो आपको बताना है यूवीसी का वेवलेंथ कितना है। और ये याद रखिए, ये आपको क्विज में भी मिल जाएगा, ये आपको एमसीक्यू सेशन में भी मिल जाएगी कि ozone layer जो है वो अराउंड कहीं पे कहा जाता है कि 290 तक, क्योंकि ये सारे स्टडी बेस्ड है ये सारी चीज़ें, तो कहीं पे कहा जाता है कि 290 नैनोमीटर तक जो वेवलेंथ है वो एब्जॉर्ब कर सकता है हमारा ozone layer, और कहीं पे ये थोड़ा ज़्यादा करके 310 नैनोमीटर तक कहा जाता है। तो अराउंड अब 310 290 अगर ऑप्शन दिया है तो जो ऑप्शन रहेगा आप वहाँ से देखिएगा, और अगर नहीं दिया है, बताना चाहते सवाल है तो 310 अराउंड 310 नैनोमीटर तक ये वेवलेंथ को एब्जॉर्ब कर सकता है हमारा ozone layer. तो ये याद रखिएगा, ये हमारे हम एमसीक्यू सेशन में भी कर लेंगे तो बेटर रहेगा। और मैं wavelength U V A B C का इसलिए नहीं दी हूँ क्योंकि आपको कमेंट बॉक्स में बताना है यूवीसी का वेवलेंथ कितना है, ठीक है। और अब देखेंगे कि ozone depletion क्यों होता है।
कुछ केमिकल कंपाउंड्स है जो ऑप्शंस है वहाँ पे देखेंगे। केमिकल कंपाउंड सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है ozone depletion के लिए, ठीक है। अब केमिकल कंपाउंड में दो गैस गैसियस कंपाउंड है जो जैसे क्लोरीन और ब्रोमीन, ये गैसियस कंपाउंड है जो चलिए कहाँ से आता है, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ और ह्यूमन एक्टिविटीज़ वहाँ से रिलीज़ होता है। तो उसमें C F C, chlorofluorocarbon, H C F C, halon, ये सारी चीज़ें रिलीज़ होता है ह्यूमन एक्टिविटीज़, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़। और इन सब कंपाउंड्स में जो गैसियस कंपाउंड है, जो जिसमें इन सब कंपाउंड्स में क्लोरीन या फिर ब्रोमीन होते हैं जो ozone layer को डिप्लीट करता है, ozone layer को हार्म करता है। और इन सब सब्सटेंस को कहा जाता है ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस, ओडीएस कहा जाता है। ओडीएस का अगर फुल फॉर्म पूछा जाए तो आप ये कहेंगे ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसमें क्लोरीन जो कंपाउंड जिसमें क्लोरीन ब्रोमीन है वो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस है, वो ozone layer को हार्म करता है। तो अगर हम मेन कंपाउंड या फिर main reason of ozone depletion कहे तो वो आएगा क्लोरीन और ब्रोमीन। स्पेशली क्लोरीन जो है वो ओजोन डिप्लीट करता है, ozone layer को डिप्लीट करता है, ठीक है। और तो फिर जो कंपाउंड है जो क्लोरीन रिलीज करता है आफ्टर रिएक्शन, उन कंपाउंड्स को ओजोन डिप्लीटिंग कंपाउंड्स कहते हैं। तो अगर कुछ ऐसी कंपाउंड्स की बात की जाए तो सी एफ सी आएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, H C F C, halon, ये सारी चीज़ें आएंगे। तो ये केमिकल कंपाउंड्स हुए। और ये जो ओ डी एस है या फिर ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस है, दे वो क्या होता है, they are not washed back in the form of rain on the earth. ये रेन के थ्रू अब क्लोरीन रिलीज करता है, गैसियस कंपाउंड है तो वो एटमॉस्फेयर में जाके ozone layer को इफेक्ट करता है। तो ये फिर से वापस अर्थ में रेन या फिर किसी और तरीके से नहीं आता है, ये एटमॉस्फेयर में ही रह जाता है फॉर अ लॉन्ग टाइम। और कितना लॉन्ग टाइम, अराउंड हंड्रेड ईयर्स। इनके ओडीएस सब्सटेंस के लाइफ टाइम हंड्रेड ईयर्स है। तो सोच लीजिए इतनी देर तक अगर इनका लाइफ टाइम अगर कम होता कि हाँ टू थ्री इयर्स, तो ये ओजोन को ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर पाता, ozone layer को ज़्यादा डिप्लीट नहीं कर पाता। पर क्योंकि इसके लाइफ टाइम अराउंड हंड्रेड ईयर्स है जो बहुत ज़्यादा है, तो वो ozone layer को डिप्लीट करता है वहीं पे। और ये रेन या किसी अदर फॉर्म में दोबारा अर्थ में आके वो वॉश अवे नहीं होता है, तो ये एटमॉस्फेयर में ही रह के धीरे धीरे ozone layer को थीन कर देता है। तो ये कंपाउंड्स कितना हार्मफुल है ozone layer के, ये समझ में आ गया। क्लोरिनेटेड कंपाउंड या क्लो जो वो कंपाउंड जो क्लोरीन रिलीज करते हैं, इसके अलावा भी एन ओ टू नाइट्रोजनस कंपाउंड्स है, लाइक एन ओ टू, एन ओ, ये सारे एन टू ओ, ये सारे जो नाइट्रोजनस कंपाउंड्स है वो भी रिस्पॉन्सिबल है ozone layer depletion के लिए। तो ये सारी चीज़ें जो क्लोरिनेटेड कंपाउंड है और जो नाइट्रोजनस कंपाउंड्स है ये सारे कंपाउंड जितने ज़्यादा रिलीज़ होंगे वो उतनी ज़्यादा एटमॉस्फेयर में जाके वहाँ पे इनका लाइफ टाइम क्योंकि बहुत ज़्यादा है, अराउंड हंड्रेड ईयर्स है, तो एटमॉस्फेयर में जाके वो ozone layer को धीरे धीरे थिन करेगा, ozone layer डिप्लीट करेगा। तो ये हो गया केमिकल कंपाउंड्स जो ozone layer depletion के लिए रिस्पॉन्सिबल है। दूसरा आता है इसके ऊपर एक स्टडी, जो हम क्यों कहते हैं कि नाइट्रोजनस कंपाउंड्स है और क्लोरिनेटेड कंपाउंड्स है, क्लोरीन कंपाउंड्स है, ये ozone layer को डिप्लीट करते हैं। किस बेसिस पे हम कर रहे हैं, क्योंकि जैसे मैं आप लोगों को पहले भी बताई थी कि environmental science या साइंस जो है वो स्टडी बेस्ड है। स्टडी में जो चीज़ें हमें मिलती है उस हिसाब से हम बात करते हैं, प्रूफ मिलता है जो हमें। तो इसका बेस ये है कि इन 1969 एक डच केमिस्ट है जिनका नाम पॉल क्रुटसन है, उन्होंने एक पेपर पब्लिश की थी जहाँ पे उन्होंने बताया था कि जो मेजर नाइट्रोजन ऑक्साइड कंपाउंड्स होते हैं, कैटलिस्ट होते हैं, वो ओजोन लेवल को अफेक्ट करता है, मतलब ओजोन लेवल को डिक्रीज़ करता है। तो उनके स्टडी से ये पता चला था कि जो नाइट्रोजनस कंपाउंड्स है वो भी ozone layer के लिए हार्मफुल है, और ये 1969 में हुआ था। उसके बाद 1974 में दो अमेरिकन केमिस्ट जिन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में भी एक स्टडी की थी, वहाँ पे रिकॉग्नाइज़ किए कि ह्यूमन प्रोड्यूस जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसकी हम बात कर रहे थे, और ये सारी जो कंपाउंड्स है जिनमें कार्बन, फ्लोरीन, क्लोरीन एटम्स है, ठीक है, that human produce chlorofluorocarbons molecules contains only carbon, fluorine and chlorine atoms could be a major source of chlorine. वहाँ पे क्लोरीन, जैसे हम नाइट्रोजन कंपाउंड्स की बात कर रहे थे, उसी तरह क्लोरीन जो कंपाउंड्स है ये सारी चीज़ें भी क्लोरीन रिलीज़ करता है। जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है उनमें क्लोरीन है, अब क्लोरीन रिलीज़ करता है और वो क्या करता है, ozone layer को डिस्ट्रॉय करता है। जितना वो लिबरेट होता है वो रिएक्ट करके जितना क्लोरीन रिलीज़ करता है, ये कंपाउंड जो है ये जितना क्लोरीन रिलीज़ करेगा वो क्या uvradiation के थ्रू, अगर सी एफ सी है वो uvradiation के थ्रू अफेक्टेड होके वो टूट के क्लोरीन रिलीज़ करता है, और वो क्लोरीन क्या करता है, वो एटमॉस्फेयर में जाके और जो हमारा ozone layer है उसको डिप्लीट करता है। तो क्लोरीन कंपाउंड जो है इसमें क्लोरीन है और ये हमारे ozone layer को डिप्लीट करता है। तो एक स्टडी के थ्रू ये भी देखा गया था। तो ये सी एफ सी और इन सब चीज़ों के बारे में भी एक स्टडी के थ्रू पता चला है हमें, और जो नाइट्रोजनस कंपाउंड्स है, नाइट्रोजनस ऑक्साइड, वो उन सब के बारे में भी हमें एक स्टडी के थ्रू पता चला है। और इसके अलावा एक तो कंपाउंड्स की बात करी, ये मेन रीज़न है। जो भी हम causes कहे, causes की बात वही आती है कि क्लोरीन कंपाउंड्स, नाइट्रोजनस कंपाउंड्स, ये सब जितना रिलीज़ होगा, causes क्या है, जो भी एक्टिविटीज़ रिलीज़ मेन ये कंपाउंड्स रिलीज़ होना मेन वही है, और कंपाउंड्स किसके थ्रू रिलीज़ हो रहे हैं, कौन से एक्टिविटीज़ के थ्रू, वो कॉज है ozone layer depletion के लिए। तो अनरेगुलेटेड रॉकेट लॉन्चिंग ये एक कॉज है, बट इसमें भी क्या रिलीज़ होती है, अनरेगुलेटेड रॉकेट लॉन्चिंग की भी अगर हम बात करें तो वो भी एक स्टडी में देखा गया है कि जो पुराने मतलब जो सॉलिड फ्यूल रॉकेट्स हैं, अब रॉकेट्स के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, तीन चार टाइप्स होते हैं, स्पेशली थ्री टाइप्स होते हैं, तो सॉलिड फ्यूल, लिक्विड फ्यूल, ऐसे जो सॉलिड फ्यूल रॉकेट्स होता है वो क्या करता है, वो भी क्लोरीन गैस रिलीज़ करता है। तो मेन वही कंपाउंड आता है कि क्लोरीन। अनरेगुलेटेड रॉकेट लॉन्चिंग, ये देखा गया है कि अगर रॉकेट लॉन्चिंग कोई रेगुलेटेड वे में ना हो या फिर अगर वहाँ पे कोई फ़िल्टर ना यूज़ की है कि क्लोरीन कंपाउंड्स इस आ, कोई फ़िल्टर या फिर कोई प्रोसेस यूज़ की गई कि क्लोरीन कंपाउंड रिलीज़ नहीं होगा, अगर रिलीज़ भी होगा तो वो किसी और कंपाउंड में ट्रांसफॉर्म होकर रिलीज़ होगा, तो वो क्या होगा, एनवायरनमेंट में, एटमॉस्फेयर में जाके वो ozone layer को इफेक्ट नहीं कर पाएगा। बट अगर अनरेगुलेटेड वे में हुआ तो क्लोरीन कंपाउंड क्लोरीन ही रिलीज़ होगा, और क्लोरीन अगर रिलीज़ होगा वो एटमॉस्फेयर में जाके ozone layer को डिप्लीट करेगा, वो स्ट्रेटोस्फेरिक ozone layer को डिप्लीट करेगा। तो ये देखा गया है कि जो उनको प्रिवेंट करने की ज़रूरत है, ये बताया जा रहा है कि require more stringent regulation in order to prevent significant damage stratospheric ozone layer. अगर स्ट्रेटोस्फेरिक ozone layer में uh, जो डैमेज ये करता है उसको प्रिवेंट करना है तो रेगुलेटेड रॉकेट लॉन्चिंग की ज़रूरत है। रेगुलेटेड मतलब प्रॉपर वे में की जाए, प्रॉपर प्रोसेस होके, जैसे हम बात कर रहे थे कि ये ट्रांसफॉर्म होके कुछ और कंपाउंड्स बने जो हार्मफुल नहीं है, और या फिर आ, कोई फ़िल्टर हो जिससे क्लोरीन रिलीज़ जो है कम आ, मात्रा में हो, ये सारी चीज़ें देखना होगा। तो वो स्टेट वो क्या करता है, chlorine reacts with oxygen to form ozone destroying chlorine oxides. Chlorine क्या होता है, एटमॉस्फेयर में जाके ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्लोरीन ऑक्साइड्स फॉर्म करता है जो ओजोन डिस्ट्रॉय कर, ozone layer को डिस्ट्रॉय करता है। तो ये अनरेगुलेटेड रॉकेट लॉन्चिंग के थ्रू भी ये चीज़ें होती है। और इसके अलावा भी ये तो जैसे हम बात कर रहे थे कि सॉलिड फ्यूल रॉकेट्स की बात कर रहे थे, पर अगर हम आ, बात करें लिक्विड फ्यूल रॉकेट की या फिर अदर्स रॉकेट टाइप्स की, तो उनसे भी ozone layer थोड़ा बहुत डिप्लीट होता है, पर ज़्यादा वही चीज़ों से होती है जो क्लोरीन रिलीज़ करता है। मेन बात यही है, जो भी सब्सटेंस क्लोरीन, ब्रोमीन ये सारी कम केमिकल्स ज़्यादा रिलीज़ करेंगे उन उसके थ्रू हमारे जो ozone layer है, स्ट्रेटोस्फेरिक ozone layer है, वो ज़्यादा डिप्लीट होगा। और इससे देखा गया है कि अनरेगुलेटेड रॉकेट लॉन्च जिस इसके through ozone layer destruction by twenty fifty ज़्यादा से ज़्यादा ozone layer डिस्ट्रक्ट हो जा, हो जाएगा बाय ट्वेंटी फिफ्टी अगर ऐसी इसी तरह से अनरेगुलेटेड रॉकेट लॉन्चिंग हुई तो। ये तो रेगुलेटेड रॉकेट लॉन्चिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब सिर्फ रॉकेट लॉन्चिंग ही नहीं, हर वो केमिकल्स की यूज़ या फिर हर वो प्रोसेस जिसमें क्लोरीन, ब्रोमीन ऐसे कंपाउंड्स, ऐसे केमिकल्स रिलीज़ होते हैं, वो जितना कंट्रोल की जाएगी उतना हमारा जो ozone layer है प्रोटेक्टेड रहेगा। तब और वो ozone layer खुद प्रोटेक्टेड रहेगा तभी जाके वो हमें प्रोटेक्ट कर पाएगा। पर जितना ये क्लोरीन सब्सटेंसेस ओ डी एस या जितना ज़्यादा रिलीज़ होगा उतना ज़्यादा ozone layer डिप्लीट हो जाएगा, ozone hole बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो हम भी अनप्रोटेक्टेड हो जाएंगे, uvradiation से हमें कोई प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। ठीक है, अब नेचुरल causes देखेंगे। नेचुरल causes है ऑब्वियसली, जैसे सनस्पॉट्स, स्ट्रेटोस्फेरिक विंड्स, ये सारे नेचुरल causes है जो ozone layer डिप्लीट करता है थोड़ा बहुत, क्योंकि ये केमिकल्स बहुत ज़्यादा करता है। बट अगर नेचुरल causes में देखेंगे तो सनस्पॉट की भी बात की जाए या स्ट्रेटोस्फेरिक विंड्स, इससे वन टू टू परसेंट ही होता है, इससे ज़्यादा नहीं है। अच्छा, आप लोगों को अगर सनस्पॉट के बारे में जानना हो तो आई बटन में आपको सनस्पॉट के वीडियो की लिंक मिल जाएगी, उसमें डिटेल्ड में सनस्पॉट के बारे में हमने डिस्कस की है और मुझे नहीं लगता उससे ज़्यादा सनस्पॉट के बारे में आपको कहीं और से जानने की ज़रूरत होगी, पर वो जितना पढ़ोगे उतना ही अच्छा, जहाँ से भी पढ़ोगे। पर हाँ, वहाँ पे डिटेल डिस्कशन हुई है तो आप उस वीडियो को एक बार देख सकते हो अगर आपको सनस्पॉट के बारे में जानना है तो। तो इसमें फिर आता है स्ट्रेटोस्फेरिक विंड सनस्पॉट, ये वन टू टू परसेंट करता है। इसके साथ साथ वॉल्केनिक इरप्शन भी है जो ozone layer डिप्लीट करता है। वॉल्केनिक इरप्शन से क्या होता है, वह एरोजल, जो एरोजल के बारे में आपको पता है, टाइनी पार्टिकल्स जो होते हैं, तो एरोजल जो रिलीज़ करता है वॉल्केनिक इरप्शन के थ्रू, फ्लाई ऐश, एरोजल, ये सारी चीज़ें, तो वो क्या करता है, वो डायरेक्ट ozone layer को हार्म नहीं करता, वो क्या करता है, एक सरफेस बनाता है, जिस सरफेस के ऊपर सी एफ सी बेस्ड जो क्लोरीन है वो ozone layer को डिस्ट्रॉय करता है। वो एक सरफेस, वो प्लेटफॉर्म बना देता है, वो जो आ, हमारा वॉल्केनिक इरप्शन के थ्रू जो होता है। इससे C F C based chlorine, वही अल्टीमेट वही इंसान है, वो क्लोरीन, सॉरी वो केमिकल है, वो क्लोरीन जो अफेक्ट करता है। तो सारे मेन रीज़न, मेन विलेन जो है वो क्लोरीन है यहाँ पे। तो उसके ऊपर तो पर ये सारी जो नेचुरल causes है, नेचुरल causes की जो इफेक्ट है वो ज़्यादा नहीं है, वो one to two percent, maximum five percent है। ज़्यादातर ज़्यादा हम ही प्रॉब्लम करते हैं, जो एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ है, ये सारी चीज़ें ही ज़्यादा रीज़न है। अगर हम कॉज देखेंगे तो आप एक लाइन में ये कह सकते हो कि anthropogenic activities are the main reason for ozone depletion, और नेचुरल causes जो है वो इतना हार्मफुल नहीं है।
वो थोड़ा बहुत करता है, पर जितना होता है वो हील भी हो सकता है ये चीज़ें। अब ये हो गया causes. इफेक्ट में क्या आता है, अलग अलग से अगर हम देखेंगे तो इफेक्ट ऑन ह्यूमन, ह्यूमन के ऊपर इफेक्ट क्या है जो हम बात कर रहे थे। अगर ozone layer डिप्लीट हो जाएगा, ओजोन थिन होने के बाद अगर ozone hole फॉर्म होगा तो क्या होगा, यूवीसी रेडिएशन जो है वो अर्थ तक पहुँच जाएगा। यूवीबी भी जो मैक्सिमम 80 टू 90 परसेंट ब्लॉक करता था ozone layer, वो भी अर्थ तक पहुँच जाएगा, अर्थ में आ जाएगा। तो तब क्या होगा, हम हमें skin cancer, skin disease, sunburns, eyes के प्रॉब्लम होगा ज़्यादा। जैसे हम धूप में निकलते हैं तो क्या होता है, हम प्रॉपरली देखने में प्रॉब्लम होती है, हम सनग्लासेस यूज़ करते हैं, क्यों करते हैं, वो रेडिएशन के वजह से ही करते हैं ना। तो वही चीज़ें हमें विजन प्रॉब्लम आ जाएगी और ज़्यादा देर तक अगर आप धूप में रहोगे आइज़ को प्रोटेक्ट नहीं कर पाओगे और यूवी सी रेडिएशन अगर अर्थ तक आ जा रही है तो उससे क्या होगा, कैटरेक्ट फॉर्म हो सकता है और परमानेंट ब्लाइंडनेस भी हो सकता है। और इसके साथ साथ हमारा इम्यून सिस्टम भी जो है वो भी हार्मफुल हो जाए, वो भी उस पर भी हार्म होगा, उसमें भी इफेक्ट होगा और एजिंग, क्विकली एजिंग हो सकता है। और ये कहा जाता है कि ozone layer डिक्रीज़ हो रहा है, ozone depletion मतलब डिक्रीज इन ozone layer, तो ozone layer डिक्रीज हो रहा है जो one percent decrease in ozone layer result in two to five percent increase in the occurrence of skin cancer. Ozone layer जितना डिक्रीज, अगर वन परसेंट डिक्रीज होता है तो स्किन कैंसर होने के chances two to five percent बढ़ जाता है। तो ये इफेक्ट है ह्यूमन के ऊपर। अब एनिमल्स के ऊपर क्या इफेक्ट है, उनमें भी, उनके भी स्किन, आइज, इन पे इफेक्ट होगा, स्किन कैंसर हो सकता है। ज़्यादा देर तक अगर वो यूवी रेडिएशन, यूवी सी, यूवी बी में रहेंगे तो वो स्किन कैंसर हो सकता है, आइज़ कैंसर भी हो सकता है। और ये चीज़ है कि यूवी सी, यूवी बी ज़्यादा इफेक्टिव है, यूवी ए ऐसा नहीं कि यूवी ए इफेक्टिव नहीं है, पर अगर कम इफेक्टिव है कंपेरेटिवली सी और बी से, सी सबसे ज़्यादा है और यूवी ए में भी अगर ज़्यादा देर तक रहा जाए तो वो स्किन, आइज़, हेल्थ आप पे इफेक्ट करेगी। और प्लांट्स पे क्या इफेक्ट है, प्लांट्स जो है यूवी रेडिएशन अगर ओवर एक्सपोज रहा, यूवी रेडिएशन अगर ओवर एक्सपोज की भी बात नहीं है, अगर ozone depletion हो जाएगा और पूरी तरह से तो यूवीसी डायरेक्टली अर्थ सरफेस पे आ जाएगी, तो उसमें भी जो हो जाएगा प्लांट प्लांट ग्रोथ कम हो जाएगा, प्लांट फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस है वो अफेक्टेड होगा और फ्लावरिंग ठीक से नहीं होगी। इससे क्या होगा कि जो कार्बन साइकिल है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस प्रॉपरली नहीं होगी तो जो हमारा कार्बन साइकिल, ऑक्सीजन साइकिल, ये सारे साइकिल्स अफेक्टेड होंगे। प्लांट में क्या होता है, प्रोडक्शन, प्लांट प्रोडक्शन जो है, अब यहाँ पे कुछ क्रॉप्स की बात की गई है, हालांकि कुछ ही नाम है, बहुत ज़्यादा, बहुत सारे क्रॉप्स ऐसे हैं, तो जैसे बार्ली, व्हीट, कॉर्न, ओट्स, ये सारे जो क्रॉप्स हैं इनके प्रोडक्शन कम हो जाएंगे।
और प्लांट में भी स्मॉलर साइज़, लीव्स के जो साइज़ हो वो स्मॉल हो जाएंगे। ये सारे नेगेटिवली प्लांट ग्रोथ इतने अच्छे से नहीं होगी, तो ये सारी चीज़ें इफ़ेक्टेड है। और इसके साथ साथ क्या होता है, सॉइल इरोजन, अगर प्लांट ग्रोथ प्रॉपरली नहीं होगी, प्लांट को न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा या फिर इसके प्रोडक्शन सही से नहीं होगी, तो वो हमारे AGRICULTURE फील्ड पे भी इफेक्ट करेगा। और सॉइल इरोजन और कार्बन साइकिल, क्योंकि फोटोसिंथेसिस प्रॉपरली नहीं होगी तो कार्बन साइकिल पे इफेक्ट करेगी। तो ये सारे effects प्लांट्स पे होंगे और बहुत सारे प्लांट्स मिला के ही तो फॉरेस्ट बनते हैं, तो फॉरेस्ट लाइफ पे भी ये ozone depletion इफेक्ट करेगा। प्लांट्स, एनिमल्स, ह्यूमंस के साथ साथ मेरीन लाइफ है। अगर अब आपको ये लगेगा कि मेरीन लाइफ जो है वो डीप सी में सोलर रेडिएशन इतना तो नहीं पहुंच पाता। हाँ सही बात है, डीप सी में बहुत ज़्यादा सोलर रेडिएशन नहीं पहुंच पाता जितना वो सरफेस में आएगा। पर हर जो क्या कहूँ, मेरीन लाइफ जो है वो सारे डीप सी में तो नहीं है ना, वो अपर लेयर में भी रहता है, सरफेस वाटर सरफेस में रहता है। फिशेस जो है वो हमेशा डीप सी में नहीं रहता है। पॉन्ड्स इकोसिस्टम में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पे भी मेरीन लाइफ जो है वो पॉन्ड तो हमेशा इतना डीप नहीं होता, तो सरफेस एरिया में जो स्पीसीज है वो अफेक्टेड होंगे। जो स्पेशली जो प्लैंकटॉन्स है, जो प्लैंकटॉन्स अगर अफेक्टेड होंगे तो उनका नंबर डिक्रीज़ होगा, तो जो वहाँ की फूड चेन है, मेरीन फूड चेन कहा जाए या फिर जो मेरीन इकोसिस्टम कहा जाए, तो वो अफेक्टेड हो जाएगा, क्योंकि सब इंटर रिलेटेड है। तो एक इफेक्टेड हुआ तो दूसरा भी हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आ जाएगी uvradiation के थ्रू। अगर इनके ग्रोथ नहीं होंगे, डेथ हो जाएंगे, डिजीज़ होंगे, तो ये सारी चीज़ें जो है फिश में भी हम देखते हैं ना, कैंसर या फिर अलग से डिजीज़ होते हैं, तो ये सारी चीज़ें अगर uvradiation के थ्रू हुआ तो वहाँ के इकोसिस्टम में भी इफ़ेक्ट होंगे वो सारी चीज़ें। तो प्ला प्लांट्स, मेरीन प्लांट्स जो है वो उनके ग्रोथ नहीं होंगे, प्रोडक्शन नहीं होंगे, तो वो भी इफेक्ट करेगा। फिर वहाँ के साइकिल भी ख़राब, फूड चेन ख़राब हो जाएगा, साइकिल ख़राब हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मेरीन लाइफ पे भी इफेक्ट करती है uvradiation के थ्रू। अगर और uvradiation कैसे आ सकता है, अगर ozone layer डिप्लीट हुआ तो। तो ये इफेक्ट है ozone layer depletion की, या फिर ozone layer depletion के थ्रू uvradiation अगर अर्थ सरफेस पे मरीन सी पे आ जाए तो ये सारे इफेक्ट होंगे। solution क्या है? ozone layer, एक ही solution है कि ozone layer, और ozone layer को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, तभी वो हमें प्रोटेक्ट करेगा, है ना। तो ozone layer को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करना है, जो मेन विलेन है उसको कम ही ज़्यादा जाने नहीं देना पड़ेगा, उसको रोक के रखना पड़ेगा। तो वो कौन है? क्लोरीन। तो जो क्लोरीनेटेड सब्सटेंस है जो हम यूज़ करते हैं रेफ्रिजरेटर्स में, सी एफ सी और एच सी एफ सी, ये सारे रिलीज़ होते हैं जो रेफ्रिजरेटर कहा जाए या फिर एयर कंडीशनर कहा जाए, तो इन सब में अगर मिस हैंडलिंग हुआ या फिर यहाँ पे कोई मेल फंक्शन हुआ तो ये क्लोरीन कंपाउंड ज़्यादा रिलीज़ होंगे, तो वो सारी चीज़ें कम करनी पड़ेगी। और जो भी प्रॉब्लम हो चुका है क्लोरीन सब्सटेंस के वजह से, तो उसको हील करने की कोशिश की जाएगी। तो वर्ल्ड वाइड मेज़र लेना पड़ेगा कि हम जो सब्सटेंस है, जो ओडीएस है, मेनली बात की जाए तो ओडीएस की, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस, तो ओडीएस की रिलीज़ या फिर ओडीएस प्रोडक्शन, इंपोर्ट ये कम करना पड़ेगा वर्ल्ड वाइड में। तो जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो एक बात बता दूं, ओडीएस को कम करने के लिए वर्ल्ड वाइड एक प्रोटोकॉल, अब ये तो है कि अर्ली नाइनटीन सेवेंटीज़ में हमें पता चला कि ozone layer धीरे धीरे कम हो रही है, तो वर्ल्ड वाइड इनिशिएटिव भी ली जाएगी, ली गई है। तो आपको बतानी है कि ऐसी कौन सी प्रोटोकॉल है जो ozone layer depletion, ozone hole इसके साथ रिलेटेड है। ऑब्वियसली सबको पता होगा, तो कमेंट बॉक्स में बताइए और हम नेक्स्ट वीडियो में इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे, इस प्रोटोकॉल के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो वो बताइए, इसलिए मैंने यहाँ पे आंसर नहीं लिखा है, तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज का सवाल भी यही है। तो जैसे एक प्रोटेक्शन, प्रोटेक्टिव मेजर भी ली जाएगी, इसके साथ साथ इंडिविजुअली भी हमें क्या करना है, हम पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं प्लांट्स पे या फिर एग्रीकल्चर फील्ड में, तो इन पेस्टिसाइड में भी क्या होता है, क्लोरीन होता है। तो क्लोरीन सब्सटेंस ताकि कम यूज़ हो, तो इसके लिए ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स या फिर कोई अल्टरनेटिव मेजर हमें लेना पड़ेगा, ये बात है, ठीक है। और इसके अलावा जैसे व्हीकल्स जो large amount of green house gases emit करता है, तो ग्रीन हाउस गैसेस में भी कभी-कभी अगर हम ग्लोबल वार्मिंग, ozone depletion, ये सारी चीज़ों को देखें, डायरेक्टली इतना इंटर रिलेटेड ना हो के भी ये रिलेटेड है, तो थोड़ा बहुत इफेक्ट तो होता है। तो एक ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो ozone layer डिप्लीट करने में इफेक्टिव हो सकता है। तो जितना ये सारी चीज़ों को कम की जाए, क्लीनिंग सब्सटेंसेस है, क्लीनिंग मटेरियल है जो केमी ऐसे ही क्लोरिनेटेड केमिकल्स रिलीज़ करते हैं, ये सब चीज़ मतलब मेन वही बात है कि ऐसी केमिकल्स, ऐसी कंपाउंड्स, ऐसी चीज़ें, इन सब की यूज़ कम करना जो ओडीएस को रिलीज़ करे, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस को रिलीज़ करना कम करे। और मेनली uh, जो है क्लोरीन कंपाउंड्स की यूज़ जितना हो सके कम करें, हम सब्स्टिट्यूट यूज़ करें ताकि ozone depletion जितना कम हो सके हो पाए और ये प्रोटेक्टेड रहे। ओजोन जितना और जितना हो चुका है ओजोन depletion वो खुद अपने आप को हील भी कर सकता है। जैसे कि हमने ये चीज़ देखा है कि लॉकडाउन के टाइम में क्योंकि ह्यूमन एक्टिविटी बहुत कम हो गई थी, तो लॉकडाउन के टाइम में ozone layer बहुत पोर्शन में हील हो गया था, ये चीज़ हम देखे थे, ये न्यूज़ में भी आया था। तो इस वजह से तो फिर ये समझ में आता है कि हमारी जो एंथ्रो, अब नेचुरल causes तो उस टाइम पे भी था, पर आ, मेन इफेक्टिव जो है एंथ्रोपोजेनिक effects, तो जितना हम एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ कम करेंगे, chlorinated substances release, ozone depleting substance को जितना रिलीज़ कम करेंगे उतनी जल्दी हमारी ozone layer भी ठीक भी रहेगा और जितना ऑलरेडी डिस्ट्रक्ट हो चुका है, जितना डिप्लीट हो चुका है, वो प्रोटेक्ट भी हो जाएगा, वो हील भी हो सकता है। तो यही पॉसिबल solutions है। और प्रोटोकॉल के बारे में आप लोगों को आज बताना है, कमेंट सेक्शन में बताइए। आज का सवाल भी वही है कि कौन सी ऐसी प्रोटोकॉल है जो ozone depletion के साथ रिलेटेड है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वीडियो में हम उसी को डिस्कस करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा एक Telegram चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे हम पीडीएफ्स भी आपको मिल जाएंगे। अगर आपको इन वीडियोस जो भी अपलोड्स हैं उनके पीडीएफ्स चाहिए तो वहाँ पे मिल जाएंगे, या फिर कोई भी क्वेरीज हो, कोई स्पेशल वीडियो की डिमांड हो तो आप वहाँ पे बता सकते हैं। जैसे ये ozone depletion की भी जो वीडियो है, ये कमेंट सेक्शन में किसी ने डिमांड की थी, आ, तो मुझे I am so sorry उनका नाम नहीं याद आ रहा है, पर थैंक यू सो मच, आपकी वजह से मैं ये वीडियो बना चुकी हूँ। और अगर आप इस वीडियो को देख रही है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए आपकी जो क्वेरीज थी वो कंप्लीट हुई है या नहीं, या फिर आपको और डिटेल में कुछ जानना है तो वो भी आप बता सकते हैं, तो मैं एक और वीडियो बना दूंगी। वैसे हम ozone hole पे भी थोड़ा डिस्कस करेंगे और जो प्रोटोकॉल की बात की है तो उसमें भी, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो अभी भी इसके ये पार्ट वन है, ये बेस है, और पार्ट टू और पार्ट थ्री अभी भी बाकी है, तो वो भी हम देखेंगे। और।